ये नाटक में उस सफल होने वाले नहीं हैं कहे कि माननीय मुखमंद्री जी कह दिये हैं कि जो भी 17 महीने में लूटा गया है सारे लूट का हिसाब होगा पूरी तरह हर विभाग और हर फाइल का जाच होगा इससे बैचेन हो करके उनको लगता है कब जेल जाने वाले हैं उसस से पहले जनता को भड़काने के कोसिश कर रहे हैं तेजस्वी यादफ जाएंगे जेल तीजस्वी के 17 महीने के कारेकाल में हुए सभी काम और सभी विभाग और सभी फाइलों की होगी जाच जिसके बाद तेजस्वी यादफ का जेल जाना तै हो जाएगा तेजस्वी और ये तमाम बाते कही गई है बीजेपी विधायक नीरज कमार बबनू के तरफ से जिनोंने बड़ा बयान दिया और बयान देते हुए कहा कि जेन जाने से पहले तिजिस्वी यादब जनता को भड़काने की कोशिश कर रहे हैं तिजिस्वी यादब पर हमला बोलते हुए बीजेपी विधायक नीरज ने कहा कि तिजिस्वी यादब घूम घूम कर जनता को दर्ज सुनाने का काम कर रहे हैं और घूम घूम कर जनता का दर्ज सुनने का नाटक कर रहे हैं इस नाटक में सफन नहीं होंगे क्योंकि मुख्य मंत्री जी ने कह दिया कि जो भी 17 महीने में लूटा गया उसका हिसाब होगा पूरी तरह हर विभाग और हर फाइल की जाच होगी इससे बेजैन तेश्वी अदब जी जब सरकार में थे तब उनको जनता का कोई याद ने आता था ना विकास का याद आता था पांच-पांच दवा करके रखे हुए थे हमको लगता है कि उनके दल में भी कोई सा कंपिटेंट विधायक ने था जिनको एक भी विभाग देते अभी घूम-घूम करके जनता का दर्द सुनने का हमको लगता कि जो नाटक कर रहे ने यह नाटक में उस सफल होने वाले नहीं है कहे कि जनता को भड़काने का कोशिस कर रहे हैं जनता जान रही है जनता समझ रही है कि कौन काम करने वाला है कौन विकास करने वाला है एंडिये गठबंदन जो नेचुरल गठबंदन था माननीय मुख मंतरी जी उसमें वापस आ गए हैं और सबों को पता है कि एंडिये गठबं के मुख्या नितीश और एंडिया गडवन्दन को लेकर जम कर हमला बोलते नज़रा रहे हैं वहीं से लेकर के सहर्चा से पूर्वो मंत्री और बीजेपी के विधायक निरज कुमार भगलू ने तेजस्वी पर जम कर हमला बोला तेजस्वी के जेन जाने तक की बात कहडा ली ऐसे में अब देखना होगा कि निरज कुमार के दावो में कितना दम है कौन-कौन सी फायल के जाच मितीश कुमार करवाते हैं क्या-क्या घोटाला सामने आता है और तेजस्वी को जेन होती है या फिर नहीं सेर्था के तीरस सिंग के रेपोर्ट विहार तरू